Hi friends, welcome to N V blog. दोस्तों click first time. Hi, this is Anvesha. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ matar paneer. आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। है आप मैंने यहाँ पर बिना काजू और बिना क्रीम का इस्तेमाल किए इस matar paneer ki sabji को तैयार किया है। आप देखेंगे कि बिना क्रीम का इस्तेमाल किए बिना इसका जो टेक्सचर होगा बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर जैसा ये matar paneer सब्ज़ी तैयार होती है। है बस कुछ टिप्स और ट्रिक्स का ध्यान रखना है। है तो यह सब्ज़ी बिल्कुल ही क्रीमी टेक्सचर में तैयार होगी बिना किसी क्रीम का इस्तेमाल किए बिना। और ना ही मैंने यहाँ पे काजू का इस्तेमाल किया है, फिर भी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा लाजवाब बनेगा। इसका कलर, टेक्सचर और खाने में स्वाद बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा रहेगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। matar paneer बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दें, फिर उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालें। अब इसमें प्याज और टमाटर को फ्राई करना है। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज और तीन मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। प्याज और टमाटर की क्वांटिटी इक्वल रहेगी और चार हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, अगर आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं है तो आप इसमें पाँच छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आप होने पर इसमें एक बार अदरक लहसुन का पेस्ट देखिए, इसका, इससे टेस्ट इसकी दोगुना बढ़ जाती है। उसके बाद इसमें ये प्याज और टमाटर अच्छी तरह से पके, टमाटर जल्द गले जल्द पके, इसके लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए हम ढक कर इसे कुक होने देंगे। ढकने से इसमें ये जल्दी कुक होता है और टमाटर जल्द गलता है। ये अब देख सकते हैं, अब ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम अलग से निकाल कर पूरी कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसे हमें ब्लेंड करना है और यही हमारा matar paneer. अब सेम कढ़ाई को फिर से हम गैस पर चढ़ाएँगे और इसमें दो बड़ा चम्मच तेल गर्म होने के लिए डालेंगे। अब इसमें हमें paneer को फ्राई करना है। इस सब्ज़ी में paneer बिना फ्राई किए हुए भी ले सकते हैं, लेकिन फ्राई करके लेने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। paneer को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इसे चारों तरफ से घुमा कर अच्छी तरह से फ्राई करना है। है paneer फ्राई करके लेने से ये टेस्ट इसका और बढ़ जाता है। है अब paneer फ्राई हो जाने के बाद इसे हम paneer फ्राई हो जाने के बाद इसमें थोड़ा सा स्टिकी या थोड़ा सा चिमड़ सा हो जाता है ये, इसलिए आप इसे नॉर्मल पानी में डाल कर रखें, थोड़ी देर बाद ये सॉफ्ट ऐसा हो जाएगा। paneer अच्छी तरह से फ्राई हो जाने के बाद इसे हम तेल से निकाल के अच्छी तरह से छान कर निकाल लेंगे।
यहाँ पर मैंने 250 ग्राम paneer का इस्तेमाल किया है। सारे paneer को मैंने ऐसे ही फ्राई किया है, बस मैंने एक पैच फ्राई करके दिखाया है। इसी तरह सारे paneer को फ्राई करना है। अब गैस पर एक साफ़ कढ़ाई चढ़ाएँ। कढ़ाई के गर्म होते ही यहाँ पर मैंने जिसमें paneer फ्राई किया था वो तेल लिया है। तेल हल्का सा कम लगा इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल और डाला है। तेल के गर्म होते ही इसमें जीरा डालें। जीरा हल्का सा चटक जाने के बाद इसमें हींग डालें। हींग जैसे ही ही चटक जाए, यहाँ पर मैंने कुछ खड़े गरम मसाले का इस्तेमाल किया, जैसे दालचीनी, दो इलायची, लौंग और सारे मसाले जब तेल में अच्छी तरह से पक जाएँ तो यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डेढ़ बड़े चम्मच का इस्तेमाल किया है। ध्यान रहे तो जब कश्मीरी लाल मिर्च डालें तब गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें ताकि तेल गर्म होने की वजह से मसाला तुरंत जलने लग जाएगा। जब मसाला में हल्का सा बबल आ जाए तो इसे तेल से मिक्स करके प्याज और टमाटर का जो हमने मिक्सचर बनाया है उसे तुरंत इसमें डाल देना है और अच्छी तरह से अब इसे तेल के साथ अब अच्छी तरह सारे मसालों के साथ इस पेस्ट को अच्छी तरह से फ्राई करना है। प्याज, टमाटर जब ये दो बार अच्छी तरह से फ्राई होते हैं तब इसका टेस्ट जो है matar paneer का वो दोगुना बढ़ जाता है। अब इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये एक्सेस oil रिलीज़ ना कर दे। इसे हमें लगातार चलाते हुए फ्राई करना है। लगातार चलाते चलाते इसमें थोड़ी देर बाद बबल्स सा होने लगेगा। उसके बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए हम इसे ढक कर कुक करेंगे। देख सकते हैं आप कैसे इसमें बबल्स जैसे उठ रहे हैं। जैसे ये बबल्स आने लगे देर के लिए हम इसे ढक देंगे और इसे अच्छी तरह से कुक होने देंगे। जब इसे थोड़ी देर बाद ढक्कन हटाएँगे तब इसमें हम इसे फिर से हल्का सा चलाएँगे और इसमें इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि ये अच्छी तरह से कुक हो। फिर इसमें थोड़ी देर बाद हम इसमें पानी का इस्तेमाल करेंगे। ये पानी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। बस इतना ध्यान रहे कि पेस्ट जो है ज़्यादा पतला ना हो। पानी को डालें और फिर से इसे अब मैंने यहाँ पर कुछ मसालों का इस्तेमाल किया है, जैसे एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और एक पिंच हल्दी। हल्दी का इस्तेमाल थोड़ा कम करना है ताकि जो matar paneer का जो नॉर्मल कलर होता है वो बरकरार रहे। हल्दी जो है इसका कलर काट सकता है, इसलिए मैंने पहले ही कश्मीरी लाल मिर्च को तेल में डालकर उसके बाद उसे फ्राई किया है। अब यहाँ पर मटर डालना है। मटर जो है मैंने नॉर्मल मटर लिया है, इसलिए मैं इसे पहले फ्राई कर रही हूँ। paneer मेरा फ्रोज़न paneer था, मटर नॉर्मल था, इसलिए नॉर्मल मटर होने के कारण से मैंने इसे पहले ये paneer पानी में, सॉरी, पानी में एक बॉयल आने तक इसे फ्राई तब बॉयल आने दिया था। उसके बाद मैंने इसे ग्रेवी में इस्तेमाल किया है। अब देख सकते हैं paneer मटर को भी मैंने इस यहाँ पे थोड़ा सा ढक के पकाया है। इस सब्ज़ी को जितना ढक के पकाएँगे वो उतने अच्छी तरह से कुक होता है।
उसके बाद इसे लगातार चलाते चलाते हैं, इसको इसमें एक बॉयल आने दें। उसके बाद थोड़ी देर बाद इसमें थोड़ा सा कस्तूरी मेथी हम पहले डालेंगे ताकि कस्तूरी मेथी का भी टेस्ट सब्ज़ी में आए। जब गैस बंद करने के बाद कस्तूरी मेथी डालते हैं तो वो पूरी सब्ज़ी में उसका टेस्ट नहीं आता है, इसलिए पहले कस्तूरी मेथी, हल्का सा कस्तूरी मेथी हम पहले डालेंगे और बॉयल आने देंगे थोड़ा सा, फिर इसे ढक कर पकाएँगे। जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि जिसे जितना ढक के पकाएँगे इतना अच्छी तरह से कुक होगा। उसके बाद इसे लगातार चलाते रहना है, लगातार चला चला के इसे कुक करना है, लगातार चला चला के मिक्स करें हैं। उसके बाद इसमें अब ये पूरी तरह से जब कुक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, इसमें हम paneer जो फ्राई करके रखे थे, एक करके paneer के सारे टुकड़े इस ग्रेवी में हम मिला देंगे। अब paneer को भी यहाँ पर हमें थोड़ी देर के लिए इसमें paneer को भी फ्राई करना है ताकि paneer और ग्रेवी जो एक दूसरे में अच्छी तरह से पूरा कोट हो जाए, पूरी अच्छी तरह से paneer जो है, ग्रेवी जो है एक दूसरे साथ पूरा मिल जाए, अच्छी तरह से कोट हो जाए। इसके लिए हम इसे paneer को भी थोड़ी देर के लिए इसे ये अच्छी तरह से फ्राई करके पकाएंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसमें थोड़ी देर के लिए paneer को भी ऐसे ही इसमें मिक्स करके फ्राई करना है, अच्छी तरह से पकाना है। लगातार चलाते चलाते paneer में भी एक जब बॉयल आने लगे तो यहाँ पर अब लास्ट में हम इसे कस्तूरी मेथी डालेंगे। देख सकते हैं ये कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। अब इसमें लास्ट में हम फिर से कस्तूरी मेथी का इस्तेमाल करेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं कि ये मेरा matar paneer कितना ही टेस्टी बना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने प्यारे कमेंट्स मेरे इस वीडियो में दें। Thank you.